तमस्कार बीए पार्ट थर्ड पेपर फर्स्ट अंतराष्टिय संबंद इंटरनेशनल रिलेशन के इस रिशे में इस पेपर में आज हमें एक और नया टॉपिक लेकर आए हैं जैसे कहते हैं शीतियूद दा कोल्ड वार विदार्तियों दिर्टे विशोईद में जर्मनी और इटली के विरुद कंदे से कंदा मिलाकर लड़ने वाले राष्टर संउत राजी अमरिका और सोयसंग यूद की समाप्ति के पश्चाद से आपस में एक दूसरे से दूर होते चले गए इसका कारण यह था कि अमरिका दोरा जापान पर गिराए गए दो एटम बंबो से सोयसंग को समराज्य वाद का खत्रा दिखाई देने लगा इसे सोयसंग समयवादी विचादारा से कड़ाई बरतने लगा इसके परणाम शरूप दोनों सक्तियों में स्रेश्टिता के लिए प्रति दोंदेश्टिता आरम हुई फलता दोनों देश विश्व की दो माश सक्तियों के रूप में उबरे विश्व के अधिकतर देश इन दोनों देशों के नितरतों में इनके खेमे में एकतरत होने लगे अमेरिका और रूस की विचारदारा को इनके अनुनियाईयों ने अपनी सहमती वेक्त की अमरीका और रूस इनके नेता के रूप में उब्रे अब इन नेताओं के बीच विचारों का संगस जो प्रारम हुआ और सक्ति प्राप्ति के लिए जो होड हुई उसके परणाम सरूप सीत यूद का जनम हुआ अब हम सीत यूद के अर्थ के बारे में देखें तो सीत यूद सब्त का प्रयोग पहली बार अमेरिका के राजनेता बनार्ड बारूच ने किया परंतु प्रोपेसर लिप में ने इसे लोगप्रियव बनाया उसने इसका प्रयोग अमरीका तथा सोयर संग के बीच तनावपून संबंदों का वर्णन करने के लिए किया लड़ाई के केवल परचार माद्यमों, कागजी बमों और अन्य परकार के मनोवेगानिक तरीके अपना कर अपना परबूत वो इस्तापित करने का प्रयत्न करता है इस युद में विचारों की लड़ाई होती है जो पक्स अपने विचारों को दूसरे पक्स से स्रेष्ट तरीके से प्रस्तूत कर देता है वही विजई होता है एक और समयवादी देश सोयसंग दिर्टे विश्वयूत के प्रस्चाद यह प्रचार करने लगा कि अमरिका और समरेजवादी देश है और समरेजवादी विचारदारा विश्व के लिए अभिसाप है तो दूसरी और पुंजीवादी देश अमेरिका ये प्रचार करने लगा कि सोवेट संग एक सामयवादी देश है और सामयवादी विचारदारा विश्व सांती तता राष्ट्रों की सांती के लिए खत्रा है इस प्रकार दोनों पक्स एक दूसरे पर आरूप लगा कर अपने पक्स को सई सिद करना चाते थे शीत युद पर पंडित नहरू ने कहा है कि यह दिमाग का युद एक सनायू युद तथा एक प्रचार युद है शीत युद वास्तव में युद के नर सहारक दूस्पर नामों से बचते हुए युद द्वारा प्राप्त होने वाले समस्तु देशियों को प्राप्त करने का एक नविन अस्त्र है यह एक कूट नितिक युद है जिसमें विपक्षी देशों को विश्वराजनिती से अलग थलग करने का प्रयास किया जाता है तो यह हो गया सीत युद का अर्थ अगर अपनी बासा में कहें तो अत्यारों और मंदुकों के बिना जो प्रचार के मादियम से एक दूसरे पर आरोप और परती आरोप लगा कर किसी को निचा दिखाना के मादियम से जो युद लड़ा जाता है उसे सीत युद केते हैं उसे केते हैं कोल्ड वार अब अगर हम सीत युद की परिवासा देखें तो जोसेफ फ्रेंकल के सब्दों में सीत युद को दो बड़े राजियों के बीच विद्वमान गहरी परतियोगीता अर्थाद चालों और परती चालों का सिल्सला माना जा सकता है हार्टमेन कहता है कि सीत युद का अर्थ राश्टों के मदियत तनाव की उस इस्ततिशे है जिसमें एक पक्स दूसरे पक्स को कमजोर करने तथा अपने इस्तति को सुद्रण करने का प्रेतन करता है परंतु यह वास्तियुक यूद की इस्तति से बिन्न है फिर पंडित जौलाल नहरू कहता है कि शीत यूद पुरातन सक्ति संतुलन की अवधाना का नया रूप है यह दो विचारधारों का संगर्स ना होकर दो मासक्तियों का आपसी संगर्स है फिर डी एफ फ्लेमिंग के सब्दों में शीत यूद एक ऐसा यूद है जो यूद छेतर में नहीं बलकि मनुश्य के मस्तिक्स में लड़ा जाता है यह तथा इसके दौरा उसके विचारों पर नियंतरन इस्तापित किया जाता है इस परकार हम कह सकते हैं या कहा जा सकता है कि शीत यूद वास्तियूद ना होकर यूद का वातावरन होता है शीत यूद का रण सेतर यूद का मैदान ना होकर मनुश्य का मस्तिक्स होता है यह अत्यारों से ना लड़ा जाकर परतियोगिता, घ्रणा तता दूसरे को निचा दिखाने अधी साधनों से लड़ा जाता है तो यह हो क्या सीत यूद का आर्थ और उसकी कुछ परिवासाएं जो कुछ विचार को द्वारा की गई है अब हमारे पास में दूसरा टॉपिक आता है शीत यूद के कारण, शीत यूद किस कारण हुआ तो उसमें पहला आता है एतियासिक कारण पुझिवादी पश्चिमी देश 17 के बॉल्शेविक क्रांती के समय से ही सोवेशंग के विरुत थे क्यूंकि सामयवाद एक विश्व व्यापी अंधोलन था जिसका अंतिमुद्दिशिय पुझिवाद को समाप्त करके सारे विश्व में सामयवाद का प्रसार करना था उसे मानेता देने में बहुत आनाकानी की थी ब्रिटेन से 1924 में तता अमरिका से 1933 में सामयवादी सरकार को मानेता मिल सकी पशिमी देश हिटलर को सोय संग पर आकरमन करने के लिए प्रेरित करते रहे तो यह भी कुछ कारण रहा है एत्यासी कारण रहा है शीत यूद की इस्तापना का फिर दूसरा बिंदू आता है व्यचारिक मतवेद विदार्तियों दिर्टिय विश्वीद के उपरांत विश प्तांत्रिक विचारों का समर्तक राष्टर बना जबकि रूस समयवादी विवस्ता तता एक दलिय विवस्ता का समर्तक राष्टर समयवाद का उद्शिय मार्क्स ने पुंजीवाद की समापती गोशित किया इस विचारिक मतवेद ने विश्व में दो गूड बनाने के प्रेरित किया जिससे उनके माध्य तना पैदा हुआ शिवदूद को जन्म दिया तीसरा इसका मुख्य कारण अमरिका द्वारा अनुबं का प्रयोग अमरिका अपने सक्ति बढ़ाने के लिए एक सक्ति साली खोज अनुबं पर अनुशंदान कारिय तता उसका परिक्षन बहुत पहले से कर रहा था अमरिका ने इसकी जानकारी ब्रिटेन को तो दी लेकिन सोय संग से इसका राशिय चिपाया इसली परकार जापान के हिरोषिमा और नागासा की पर परमाणू बंब छोड़ते समय अमरिका ने ब्रिटेन से तो प्रामर्स किया परन्तु सोय संग की पून अविलना की अमरिका ने जापान पर बंब गिरा कर रूस को यर इस्पष्ट कर दिया कि सर्व सरिष्टता अमरीका में नहींत है और रूस की उसे आउसकता नहीं बलकि रूस को अमरीका की आउसकता है उसके बाद चौता बिंदू जो आता है अमरीका विरोधी प्रचार तो विदार्तियों सीट यूट के उच्पन के कारण में रूसी सरकार प्रचार माद्यमों ने अमरीका के विरोध प्रचार किया वे अमरीका की नीतियों की खुलकर आलोसना करते थे अमरीका की आलोसना करते विए रूस के प्रतिनिदी विशेंस की ने स्विवत राष्टे संग में कहा कुछ देशों जिनमें अमरीका परमुक है कि यूद प्रियता और विष्टारवादी नीतियों से जो यूद की मनोवर्ती उठी है वो फैलती जा रही है इसके अतरिक रूसी समाचार पत्र तास और इजावेस्टियां ने अमरीका के विरुद विष्ट उगलने की निति जो अपनाई वह भी शीदूद के कारण का उत्वन के कारण रहा उसके बाद आता है पांचवा बिंदू रूस द्वारा याल्टा सम्मिलन की उपेक्सा फर्वरी गुन 145 में याल्टा सम्मिलन में चर्चिल, रुजवेल्ट तता स्टालिन ने भाग लिया इस सम्मिलन में पॉलेंड, चीन, मौंगोलिया और पूरी जर्मनी से संबंदित कुछ निन्ने लिये गए रूस ने कुछ समय बाद ही इस सम्मिलन के निन्ने को तोड़ना सुरू कर दिया और फिर रूस के उपर इस सम्मिलन में कुछ आरूप लगए गए थे जैसे पहला आरूप है पॉलेंड में सोवेत हस्तसेप पॉलेंड में सोवेशंग द्वारा संरक्षित लूबीनान शासन और पच्छमी देशो द्वारा संरक्षित लंदन सासन के इस्तान पर सुतंतर और निश्पक्स निर्वाचन पर आदारित एक परती निदियात्मक सासन इस्तापित करने का निन्य लिया लेकिन दिर्थिव विशुद के अंत को निकट आते देख इस्टालिन ने अपने वचनों से अटना सुरू कर दिया उसने अमरीका और बिटिस क्रेशकों को पॉलेंड में प्रविश करने की अनुमती नहीं दी तता पॉलेंड की जन्तंतरवादी पार्टियों को मिलाने की का साबना करने में सोयशंकी भूमिकान ने पॉलेंड में चुनी हुई सरकार की सकति का इस्तानांतरन करने की सर्थ को भंग किया तता पॉलेंड के लोगतांतरिक नेताओं की गिरिफतारी तता पॉलेंड में अमरीका तता ब्रिटिस निर्यक्षकों के प्रविश की अनुमती देने से इंकार करना भी सम्मेलन के निन्यों का उलंगन था फिर दूसा पर जो है पूर्वी एरोप को समयवाद का निर्याद विदार्थियों हंगरी बल्गारिया रोमानिया और चेकुस लोगा किया में भी सोवित संग दोरा युद विराम समझते और याल्टा सम्मेलन की स चर्तों का उलंगन किया गया याल्टा में पच्छिमी सक्तियों ने पूरी तता मधी एरोप में सोवित परभाव को स्विकार कर लिया था परन्तु यह भी माना गया था कि सांती इस्तापना के पश्चात सतंतरता प्राप्ति करने वालों में लोगतांतरिक संस्ताओं की इ परन्तु सोयज संग ने अंगरी, बल्गारिया, रुमानिया और चेकोसलोवाकिया में लोकतंतर की पुनुर इस्तापना में मित्र राष्ट्रों के साथ स्यूप करने से मना कर दिया और सोयज संग समर्तक सरकारें बल पूरुवक इस्तापित कर दी। फिर आता है तीसरा बिंदू जो हम कह सकते हैं जापान के विरुद युद में भाग लेने की सोयज संग की इचकिचा हट। वहाँ परव्यस भी नहीं करने दिया जबकि सामयवादी सेनों को परव्यस करने की अनुमती दी गई। इसके कारण रूस की आलुसना की गई थी। फिर विदार्तियों आता है अपने पास छटा पॉंट रूस दुआरा निश्यदा दिकार का बादबार परयोग। कहने का मतलब यूएनों के अंदर जो चार मासकतियां हैं किसी निन्ने पर अगर विटों का अगर वो परयोग करती है तो वो विदेक या वो कोई भी निन्ने पास नहीं होता। तो यही कारण रहा कि रूस दुआरा विटों का बार बार परयोग किया जाता था। रूस ने पर्षिमी देशों विशेस तया अमरीकी प्रस्ताओं तता नीतियों के विरूद बार बार विटों का प्रयोग करके उसके प्रस्ताओं को निरिस्ट करने लगा जिससे पर्षिमी राष्टरों ने सोवेशन की कटू अलोचना की। फिर आता है अगला पॉंट जर्मनी के विरूद दूसरा मोर्चा खोलने में देरी दिर्थे विश्यूद में हिटलर ने रूस पर तेजी से अकरमन करके उसे बारी जंदन की हानी पहुचाई स्टालिन का ये विचार था कि यदि पच्छिमी यूरूप में जर्मनी के विरूद दूसरा मोर्चा खोल दिया जाए तो जर्मनी सेना पर दबाव बढ़ जाएगा और रूस पर दबाव कम हो जाएगा चर्चिल और रुजवेल्ट ने स्टालिन के इस विचार के विरूद विचार वेक्त किया कि दूसरा मोर्चा खोलना अभी इतनी चल्दी संबव नहीं है क्योंकि इसके लिए पूरी त्यारी चाहिए बाद में पस्यमी सक्तियों द्वारा मोर्चा खोलने पर सहमती भी हो गई परन तो उसे मद्य यूरोप की और से खोला ना की पस्यमी यूरोप की और से खोला जैसे कि सोयसंग चाहता था दूसरा मोर्चा खोलने में जान बूच कर की गई देरी और दूसरा मोर्चा खोलने में बिन दिसा का चुनाव इन दोनों बातों से इस्टालिन ने यह अर्थ निकाला कि पश्चिमी सक्तियां रूस में भारी तबाई देखना चाती है तो यह भी सीटूद के उत्मन का एक कारण रहा उसके बाद पश्चिमी राष्टों की फासिस्टों से गट जोड रूस की इस बाद से बहुत सोब था कि अमरीका का इटली तता फ्रांस के फासिस्टों से गट बंदन है दूसरी और जब फिनलेंड ने रूस पर आकरमन किया तो अमरीका ने फिनलेंड के साथ अपने संबन तोड़ने की अनावसक देरी की इसे रूस के मन में पस्यमी राष्टों के परती संदे हो गया कि सामयवाद के सत्रू विश्व राजनिती में सोयसंग की भूमिका को शिमित करना चाते हैं फिर अगला बिंदू सोयसंग के विरुद प्रचार अमरिका गुट तथा बिटे ने युद के समय ही अपने सेनिकों के मन में रूस के प्रती गर्णित प्रचार किया और उन्हें यह बताया गया कि सामयवाद उनके द्वारा इसे ही समाज के लिए खत्रा बनता जा रहा है अमरिकी समाचार मादियमों ने सोयसंग का आकरमक तता प्रचारवादी राष्टर कहा चर्चिल ने भी रूस की विरुष्टा को तानेसाई विरुष्टा बता कर उसकी अलुसना की इसे सीत युद के कार्णों का बिजारोपन हुआ फिर अगला बिंदू सस्तरों की विकरी रूस तता अमरिका दोनों ही राष्टर अपने हत्यरों की विकरी विश्व बाजार में करते हैं यह दोनों राष्टरगी अस्तर सफ्तरों के बड़े वेपारी है इस वेपारी परतिस्परदा से भी सीटियूद को बढ़ावा मिलता है फिर राजनितिक परभूतु, अमरीका और रुस दोनों मासक्तियां अपने अपने राजनितिक परभूतु के परसार के लिए एक दूसरे के विरुद नए नए तरीके अबनाती रहती है एक दूसरे के विरुद तरक देता है जिसे सीट यूद चलता रहे फिर अगला बिंदू हाता है इसके उत्वति के कारण में उपनिवेसों में राष्टरवादी सम्मेलन विदार्तियों दिर्त विशूद काल में विबिन उपनिवेसों के निवासियों द्वारा ब्रिटेन फ्रांस तता अमरिका आदी सम्रेजवादी विदेशी सरकारों के विरुद राष्टरवादी अंदूलन चेड़े गए थे सोयसंग की इन अंदोलन करताओं के साथ साहनु भूती भी थी यह भी एक उत्सीत्यूद की उत्पती का कारण रहा फिर उत्री इरान से फोजे हटाने से सोयसंग का इंकार सान 1922 के समझोते के अनुसार जर्मनी के आत्म समर्पन के च्छ मा के अंदर सोयसंग तता फशिमी सक्तियों ने अपने फोजे हटाना स्विकार कर लिया था यति भी यूद की समापती पर बिटेन और अमेरिका ने अपनी सेनाए दक्सेनी इरान से हटा ली परन्तु सोयसंग ने अपनी सेनाए हटाने से मना कर दिया इसे इरान में विद्रो हो गया तता इरान को सोयसंग के साथ संदी करने के लिए तता 25 वर्सों तक उत्री इरान के तेल साधनों पर सोयसंग को अधिकार देने के लिए बादियव होना पड़ा ये समझोते के बिलकुल विपरित था इसलिए पच्छिमी सक्तियों ने इसका कड़ा विरोत किया बाद में सोवेट राष्टे संग के हस्तसेप के बाद सोवेट संग ने इरान से अपनी सेनाई हटाई फिर अगला बिंदू जो आता है वो है सोवेट संग का युनान पर दबाओ 1944 के एक समझोते के अनुसार युनान पर ब्रिटेन का अधिकार सेत्र स्युकार कर लिया गया दिर्टे महायुद में ब्रिटेन की इस्तिती निर्बल होने पर उसने युनान से अपने सेनिक अड़े समाप करने की गोशना कर दी जिसे युनान की सकती सुनिय परदेश को भरने के लिए सोयसंग की प्रेना से अलबानिया, युगोसलाविया, बल्गारिया अधी द्वारा युनानी कम्यूनिस छपमारों को परंप्रागत राज तंत्रिय सासन उखाडने के लिए सहता देना प्रारम कर दिया इसको रोगने के लिए अमरिका ने ट्रूमें सिदान जिसे अपन कह सकते हैं अमरिका द्वारा युनान और टर्की के आर्थिक साहिता देना तरथा मार्सल योजना जिसमें अमरिका द्वारा यूरोप को पुनन निर्मान करना के द्वारा अस्तसेब किया जिसे रूस और अमेरिका अपरत्रिक्स रूप से एक दूसरे के विरोधी बन गई फिर पंदरवा बिंदू इसकी उत्पति के कारण का आता है सोवेज संग द्वारा टर्की को वस्मे करने का प्रेत्न इदार्तियों यूद के पस्चाद सोवेज संग ने टर्की पर मतलब रूस बाज फेरस में अपना सैनिक अड़ा बनाना चाता था टर्की तथा अमरिका ने इसका विरोध किया अमरिकी राश्पर्टी टूमेन ने टूमेन सिधान दिया जिसके अनुरूप उन सभी राश्पर्टों को जो अपनी इच्छा उनुसार सरकार बनाने के लिए संगर्सरत थे सब परकार की साहिता देने का वादा किया अमरिका ने यूनान और टर्की को इसके आदार पर आर्थिक और सैनिक साहिता परदान की जिसे स्युद्यूद को और अधिक बढ़ावा मिला फिर आता है सोयसंग का जर्मनी पर दबाव पस्यमी सक्तियों का मत था कि सोयसंग जर्मनी पर मित्र राश्टे सेनों के निंतरन तशा सेतर के बारे में यूद कालिन समझते को जान बूचकर भंकर रहा है जर्मनी के संबन में पस्यम सक्तियों ने सोयसंग की आलोसनाई की और उन्होंने कहा कि सोयसंग जर्मनी पर दबाव बना रहा है फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है सोयसंग का अप्रियाप्ट पस्यमी साइता विदार्तियों सोयसंग का ये विचार था कि जर्मनी के अक्रमन के कारण उसे काफी हानी उठानी पड़ी है इसलिए पस्षीमी देश उसे अक्रमन का समान करने के लिए परियाप्त साहिता दे पस्षिमी देशों ने उसे उसकी आवशक्ता के केवल 4% साहिता दी वह भी धीरे धीरे दी इसको रूस ने पस्षिमी देशों द्वारा जान बुचकर उसे कमजोर करने की निती माना जो भी शीदूद के उत्पन होने का एक कारण रहा फिर अगला बिंदू आता है लेंड लीज समझोते का आकस्मिक समापन विदार्तियों लेंड लीज समझोते के आधार पर पस्षिमी देशों द्वारा सोयशं को आर्थिक सहिता दी जाती थी जिसे पस्षिमी शक्तियों ने अचानक बंद कर दिया जिसे भी शीत यूद और अधिक बढ़का और अधिक तिर्युगरती से उत्पन हुआ और इसका अंतिम जो आता है वो है अंतरिक्स यूद जिसे अपन इंगलिस में कह सकते हैं स्टार वार अमरिका की राष्टपती डिगन के नितुरतों में अंतरिक्स यूद कारिगरम त्यार किया अलस्नों के बाद भी इसे बंद नहीं किया गया रूस ने इसे यूद वेपारी की प्रवरती बताया और यह भी शीत यूद की उत्पती का हेक महत्पून कारण बना तो विदारतियो आज के इस वीडियो में शीत यूद का अर्थ उसकी परिवासा और अपन ने उसकी कुछ उत्पती के कारण पर चर्चा की नेक्स्ट अपन शीत यूद के परभाव के बारे में चर्चा करेंगे धन्यवाद थैंक्यू जैहिंद